Hello guys, welcome back to the channel. And आज के इस वीडियो में हम functions in python के कॉन्सेप्ट को देखेंगे, ठीक है। तो ऑलरेडी हमने पिछले वीडियो में हमने देखा था कि डिक्शनरी डेटा स्ट्रक्चर कैसे Function करता है ना। हमने इसके बहुत सारे मेथड्स एंड ऑपरेशंस परफॉर्म करके देखे थे इसके ऊपर। आज वही चीज़ हम functions in python पे करते हैं, ठीक है। Functions बेसिकली क्या करता है, हमें बाकी के भी programming लैंग्वेज में आपने देखा होगा कि functions का बेसिकली मेन टास्क यही होता है कि ये ग्रुप, एक ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स को कंबाइन करके एज अ सिंगल यूनिट हम क्या करते हैं, इस ग्रुप, ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स को मल्टीपल टाइम कॉल कर पाते हैं। अगर ये ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स ऐसे हैं जिन, जिनकी मेरे को रिक्वायरमेंट बार बार पड़ रही है, तो मैं ऐसे ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स को क्या करूँगा, एज अ Function मैं इसको डिफाइन कर दूंगा, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या कर पाऊँगा, इसको मैं बार बार मल्टीपल टाइम्स कॉल कर पाऊँगा, है ना। और बिना functions के ये होता कि मेरे को बार बार इन स्टेटमेंट्स को लिखने पड़ते, क्योंकि मेरे को इस स्टेट, इस ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स की मेरे को बार बार रिक्वायरमेंट पड़ रही है। लेकिन Function के हेल्प से मैं क्या कर रहा हूँ, इसको एक बार इसको डिफाइन जब कर दे रहा हूँ ना, तो बार बार मैं इसको कॉल कर, कर रहा हूँ, बट मेरे को क्या है, ये बार बार मेरे को ये सारे के सारे लाइन्स दोबारा से लिखने नहीं पड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये फ़ायदा है आपको functions डिफाइन करने का, ठीक है। तो if we, if a group of statement is repeatedly required, then we should define these statements as a single unit and we can call that unit any number of times based on our requirement, ठीक है। तो इसका मेन फ़ायदा यही है कि कोड रीयूजेबिलिटी, मैंने वो जो ब्लॉक ऑफ कोड जो है ना, ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स, मैंने एक बार डिफाइन कर दिया, इसको एक Function के साथ असाइन कर दिया, इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, इसको बार बार यूज़ कर रहा हूँ ना, कोड रीयूजेबिलिटी, यही फ़ायदा है हमारे पास, ठीक है। तो functions हमारे पास कुछ टाइप के हैं, हमारे पास एक तो बिल्ट इन functions हो गया है ना। बिल्ट इन functions तो आप सपोज एक प्रिंट ही लिखते हो तो ये भी एक Function है, प्रिंट और Python में जो कोई चीज़ प्रिंट करते हो, जो प्रिंट जो Function है वो भी एक Function है, लेकिन क्या है, ये बिल्ट इन Function है ना। इसके इंटरनल जो फंक्शनिंग होगी, जो किस हिसाब से वो प्रिंट स्टेट प्रिंट कर रहा है कोई चीज़, तो इसका Python के अंदर मतलब Python में ही ये बिल्ट इन functions ऐसे हैं ना, ये आपको इसको डेवलप करने की ज़रूरत नहीं है, इसने Python ने खुद ही डेवलप किया हुआ है इसको। Python सॉफ्टवेयर में ये सारे बिल्ट इन functions हैं और इनकी अपने आप वहाँ पे, वहाँ पे इसकी वर्किंग होगी होगी, ठीक है। तो this functions which, which are coming along with the Python software automatically are called built in functions, ठीक है। तो ये आईडी हो गया, हमने देखा था आईडी क्या करता है, आईडी बेसिकली ऑब्जेक्ट का एड्रेस बताता है ना। वही टाइप क्या करता है, हमें जो कोई भी ऑब्जेक्ट आपने क्रिएट किया, कोई डेटा ही क्रिएट किया, वेरिएबल क्रिएट किया आपने, तो उसका वो किस टाइप का वेरिएबल है, ठीक है। ये इनपुट किस लिए काम आता है कि यूजर से इनपुट लेने के लिए, है ना। वही eval का क्या करते हैं हम, इसमें क्या करता है, ये basically string as a input लेता है, फिर उसको, उसके कॉरस्पॉन्डिंग इंटीग्रल वैल्यूज़ में कन्वर्ट कर देता है, और ये एक्सप्रेशन सॉल्व करने में भी यूज़ होता है ना। और भी बहुत सारे हमारे पास बिल्ट इन functions है, ठीक है। तो ये क्या है, ये सारे के सारे ना ये Python सॉफ्टवेयर में ऑलरेडी ये बने बनाए हैं, ठीक है, बिल्ट इन functions है जिनके हम यूज़ करते हैं। बस हमें ये नहीं लेना कि हमें इसका कोई ज़रूरत नहीं है कि ये आईडी कैसे इंटरनली Function कर रहा है, हम बस इनको यूज़ करते हैं। वही एक आता है कि यूज़र डिफाइंड Function, जिसको हम खुद क्रिएट करते हैं, हम ही इसको जो इसकी फंक्शनिंग होती है ना, ये सब सब चीज़ सिर्फ हमारे ही, हमारे से ही डिफाइन किया गया है, ठीक है। तो ऐसे functions को हम क्या बोलते हैं, यूजर डिफाइंड functions, ठीक है। The functions which are developed by the programmer according to the business requirement, जो हमारी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंगली जो हम डिफाइन करते हैं ना, उसको यूजर डिफाइंड functions बोलते हैं, ठीक है। तो यूजर डिफाइंड functions को कैसे क्रिएट किया जाता है उसका एक सिंटैक्स है, जैसे कि ये देखिए। तो मैं सबसे पहले क्या कर रहा हूँ, def कीवर्ड का यूज़ करूँगा, उसके बाद मैं Function का नाम डालूंगा और उसके बाद में मैं पैरेंथेसिस में पैरामीटर्स पास करूंगा, ठीक है। तो ये सभी पैरामीटर्स हम देखेंगे क्या होता है। और इसके बाद ये docstring, ये docstring बेसिकली क्या करता है, ये डॉक्यूमेंटेशन पर्पज़ के लिए होता है कि जो आपका ये Function है ना, आपको यहाँ पे अपना कुछ भी अपने रेफरेंस के लिए कोई पॉइंट्स यहाँ पे लिख सकते हो जो कि आपको बाद में हेल्प करेगा कि हाँ आपका जो ये प्रोग्राम है, ये जो Function जो आपने क्रिएट किया है उसमें क्या फंक्शनिंग थी, इसमें कोई नोट्स क्रिएट कर सकते हो बेसिकली, ठीक है। ये docstring.
Docstring is basically for the documentation purpose, ठीक है। तो हम देखते हैं कि एक Function क्रिएट करके देखते हैं, ठीक है। तो ये मैंने डेफ कीवर्ड आपको बताया ना, डेफ कीवर्ड यहाँ पे लिखना होगा, सिंटेक्स में हमने देखा था। उसके बाद क्या करते हैं, हम Function का नाम डालते हैं, ठीक है। उसके बाद पैरामीटर, पैरेंथेसिस में आप पैरामीटर्स पास करोगे, ठीक है। तो ये ऑप्शनल है, अभी मैं पैरामीटर पास नहीं कर रहा, ठीक है। आगे हम देखेंगे पैरामीटर्स कैसे पास किया जाता है। और इसके बाद मैंने क्या किया, Function क्रिएट कर दिया। उसके बाद मैंने इस Function में एक प्रिंट स्टेटमेंट लिख दिया, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इस Function को जितनी बार कॉल करूँगा ना, तो ये बार बार ये आउटपुट में हमारे पास you are late, you are late, you are late ऐसे आएगा। तो इसका फायदा यही है कि मेरे को ये बार बार ये लिखने की जरूरत नहीं पड़ रही है, बस ये Function को मैं कॉल कर रहा हूँ, उसके बाद मेरे पास ऑलरेडी इसके ये you are late ये वाला मैसेज मेरे पास बार बार प्रिंट हो जा रहा है, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस कोड को मैं रीयूज़ कर रहा हूँ ना बार बार, मैं दोबारा से तो नहीं ये Function क्रिएट कर रहा हूँ, है ना। इसको मैं कॉल कर रहा हूँ, अलर्ट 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 को तीन बार मैंने कॉल किया और तीन बार हमारे पास आउटपुट आ गया, ठीक है। इसके बाद देखते हैं पैरामीटर्स क्या होता है। Parameters are the input to the function. तो ये जो पैरेंथेसिस है इसके अंदर आप इनपुट प्रोवाइड करोगे। Parameters are basically the input to the function. If function contains parameter then at that time column, अगर जो, अगर कोई Function जो पैरामीटर कंटेन कर रहा है तो जब हम Function को जब कॉल करेंगे, जब हम जैसे हमने यहाँ पे किया था, कॉल किया था ना, तो अगर आपका जो Function है कोई पैरामीटर कंसिस्ट कर रहा है तो आपको आपको ये कंपलसरी है कि आपने जब Function को कॉल करना है तो तब उसमें आपने वैल्यूज़ प्रोवाइड करनी है, ठीक है। नहीं तो आपको otherwise we will get error, ठीक है। If a function contain parameter then at the time of calling compulsory we should provide values, otherwise we will get error, ठीक है। तो ये देखिए मैंने दो Function, दो नंबर्स को मैंने ऐड करने का ये प्रोग्राम बनाया, ठीक है। तो आपको पता है कि डेफ कीवर्ड का यूज़ करना होता है। उसके बाद Function, आपने जो Function का नाम डालना है ये आप अपने अकॉर्डिंगली जो भी आपको सुटेबल लगे यहाँ पर अपना नाम दीजिए। और ये मैंने दो पैरामीटर्स यहाँ पे मैंने वैल्यूज़ दिए हुए हैं, ए और बी, ठीक है। और मैंने इसके बाद ये return statement लिखा कि बेसिकली ये Function जो है ना ये वैल्यूज़ को रिटर्न करेगा आफ्टर इवेल्यूएशन, जो इसका जो वर्क होगा इसका ए प्लस बी दो नंबर को सम करके ये रिटर्न कर देगा ये Function हमको, ठीक है। तो ये मैंने ऐड, ये जो Function नाम है इसके अंदर मैंने ये दो पैरामीटर्स मैंने पास किए, टेन, टेन और ट्वेल्व, मतलब कि है ना यही वाला लाइन बता रहा है कि if a function contain parameter, जो ये Function है इसमें पैरामीटर है ना, है ना, then at the time of calling compulsory we should provide the values, otherwise we will get error, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जो है ना ये तो Function मैंने डिफाइन कर दिया है ना, डिफाइन कर दिया। इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, इस Function को यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। ये प्रिंट को छोड़ दिया, प्रिंट तो बस सीधा आउटपुट देता रहेगा। और add of ten comma twelve, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कॉल कर रहा हूँ और ये मैं टेन और ट्वेल्व जो है ना ये मैं पैरामीटर यहाँ पे पास कर रहा हूँ, जो कि टेन जो है ना ये ए को मिल जाएगा और वही जो ट्वेल्व जो है ये बी को मिल जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये है। अब देख लेते हैं कि यहाँ पे जो ए और बी जो है ना एक्चुअल इन दोनों पैरामीटर्स में डिफरेंट क्या है, ठीक है, इसमें और इसमें क्या डिफरेंट है। जो ए और बी है ना इसको हम फॉर्मल पैरामीटर बोलते हैं, फॉर्मल पैरामीटर बोलते हैं इनको जब हम Function को डिफाइन करते वक्त लिखते हैं, ठीक है। तो और वही जब Function को कॉल करते वक्त जो आप पैरामीटर पास करते हो ना, जो कि ये वैल्यूज़ लेता होता है, ठीक है, इनको वैल्यूज़ प्रोवाइड करते हैं हम, इनको जब वैल्यूज़ प्रोवाइड करते हैं तो ये वाले जो पैरामीटर्स है ना इसको हम एक्चुअल पैरामीटर बोलते हैं, ठीक है, एक्चुअल पैरामीटर है। और वही जब आप डिफाइन करते वक्त डालते हो तो इसको हम कौन से बोलते हैं, फॉर्मल पैरामीटर बोलते हैं, ठीक है। तो ये देखिए मैंने क्या किया, मैंने टेन और ट्वेल्व जैसे मैंने इसको और ऐड में मैंने जैसे, जैसे इस Function को मैंने कॉल किया तो मेरे पास आउटपुट में कितना आया, ट्वेंटी टू प्रिंट हो गया, वही ट्वेंटी टू और सेवन को प्रिंट जब कॉल किया तो ट्वेंटी नाइन है ना, ये सारे वैल्यूज़ को इसने हाँ, हमें कंप्यूटेशन करके बेसिकली इस Function ने रिटर्न कर दिया ना वही चीज़, ठीक है। तो हमने देखा कि कैसे आप दो नंबर को सम करने का कैसे प्रोग्राम बना सकते हो और ये पैरामीटर्स का क्या कॉन्सेप्ट है। ये जो है ये जो है जब आप Function को डिफाइन करते वक्त लिखते हो तो इसको क्या बोलते हैं हम, फॉर्मल पैरामीटर बोलते हैं, और जब हम Function को कॉल करते वक्त जो पैरामीटर पास करते हैं उसको हम एक्चुअल पैरामीटर बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद है return statement. रिटर्न आपने देखा ये पिछले कोड में हमने क्या किया, हम वैल्यूज में हमने रिटर्न किया ना यहाँ पे, ठीक है। तो वही चीज़ रिटर्न क्या होता है, function can take input values as a parameter and execute, function can take input values as a parameter. जो ये जो वैल्यूज़ हमने प्रोवाइड किया ना, input values as a parameter, तो हमने देखा था कि ये वैल्यूज जो था टेन और ट्वेल्व में क्या कर रहे थे, take input as a parameter है ना, take input as a parameter and execute the business logic, ये बिजनेस लॉजिक हो गया हमारा, है ना। और return the output to the caller with the return statement, ये तो जैसे ही हो गया ना, ये बिजनेस लॉजिक परफॉर्म हो गया। इसके बाद क्या कर रही है, रिटर्न का क्या काम है, ये रिटर्न आउट क्या करता है, ये आउट ये आउटपुट देता है caller with the return statement. ये जो कॉलर क्या है, यहाँ पे ऐड जो है ना, ये कॉलर है ना, ये Function का नाम जो हम दे रहे हैं ये कॉलर है, और ये रिटर्न क्या कर रहा है, ये इस आउटपुट को बेसिकली इस Function को रिटर्न कर रहा है, जिसकी हेल्प से आपके पास आउटपुट आ रहा है ट्वेंटी, ठीक है। Return statement basically output provide करता है कॉलर स्टेटमेंट को, कॉलर जो, जो जब आप Function को कॉल करते हो। इसके बाद ये देखिए, ये प्रोग्राम देखिए, मैंने दो नंबर को सम करने का बनाया और वही रिटर्न वाला add A plus B, same ही है ना बिजनेस वाला लॉजिक। इसके बाद हमारे पास कि ऑड और इवन नंबर का, ऑड और इवन नंबर में आपको पता है कि क्या होता है कि अगर मॉडुलो ऑफ जब टू से हम उसका डिवाइड करते हैं तो अगर रिमाइंडर अगर जीरो आता है, रिमाइंडर अगर जीरो आता है, ये मॉडुलो क्या करता है, रिमाइंडर ही देता है ना, अगर रिमाइंडर जीरो आया तो मतलब कि number is even, otherwise number is odd, ठीक है। तो ये ऑड इवन नाम से मैंने एक Function बनाया, उसमें मैंने पैरामीटर नम, नम पास किया है ना, जो कि मैं बाद में जब कॉल करते वक्त मैं एक्चुअल पैरामीटर एज अ पास करूँगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या सा है, ये फॉर्मल पैरामीटर है और ये एक्चुअल पैरामीटर है, और def और इसके बाद Function का नाम, फिर यहाँ पे पैरामीटर, उसके बाद में जो ये मेरा बिजनेस लॉजिक है बेसिकली, ठीक है। तो ये मेरा बिजनेस लॉजिक है और मैं यहाँ पे return statement का मैं यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहा हूँ, तो return statement जो है ना ये ऑप्शनल है, ठीक है। तो ये देखिए ऑड इवन और ट्वेल्व मैंने यहाँ पे पास किया, और ट्वेल्व जैसे ही मैंने पास किया तो ये क्या होगा, ट्वेल्व इसको मिला होगा, है ना, ट्वेल्व इसको मिला होगा, और जब इसके बाद ये नम की जगह पे ट्वेल्व, ट्वेल्व मॉडुलो टू जीरो, क्या ये जीरो होता है, है ना, होता ही है, जब ट्वेल्व को आप टू से डिवाइड करते हो तो कितना रिमाइंडर कितना होता है, जीरो होता है। इसके बाद इसके इसने इसलिए ये वाला लॉजिक चला, ठीक है। अगर नहीं होता ना, जीरो के इक्वल नहीं होता तो ये वाला लॉजिक चलना होता था, मतलब ये नंबर इज ऑड. तो यहाँ पे मैंने दोनों नंबर प्रोवाइड करके रखे रखे हैं कि ट्वेल्व भी मैंने एक्चुअल आर्ग्यूमेंट में दिए और मैंने फिफ्टीन भी एक्चुअल आर्ग्यूमेंट में दिए। तो जब मैंने इवन नंबर दिया तो यहाँ पे मेरे को कौन सा आया, नंबर इज इवन, वही फिफ्टीन जो कि ऑड नंबर है तो आउटपुट में आया नंबर इज ऑड. तो ऑड इवन का प्रोग्राम आपने ऐसे बनाना है, और ये मैंने बताया था कि आप ना मल्टीपल वैल्यूज़ को भी रिटर्न कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने कैल्क नाम से मैंने एक Function बनाया, लेकिन ये चीज़ ना, ये मल्टीपल वैल्यूज़ को रिटर्न करना C, C plus plus, Java में नहीं था, ये हम ज़्यादा से ज़्यादा एक वैल्यू को ही रिटर्न कर पा रहे थे सी, सी प्लस प्लस और जावा में, ठीक है। लेकिन Python के केस में आप मल्टीपल वैल्यूज़ को रिटर्न कर पाओगे, ठीक है, return statement के हेल्प से। तो ये देखिए मैंने कैल्क नाम से मैंने एक Function बनाया और इसमें मैंने फॉर्मल पैरामीटर पास किया ए और बी, और इसके बाद मैं ये इसका बिजनेस लॉजिक लिख रहा हूँ कि सम नाम से मैंने एक वेरिएबल बनाया और उसमें मैंने असाइन कर दिया ए प्लस बी, वैसे सब नाम से मैंने एक वेरिएबल बनाया, उसमें असाइन कर दिया मैंने ए माइनस बी, और उसके बाद मैं रिटर्न इन दोनों को मैं रिटर्न कर रहा हूँ, जो कि।
जो लॉजिक इसका सॉल्व हो गया ना, सम इसमें आएगा और सब्सट्रैक्शन इसमें आएगा, ठीक है। तो ये टप्पल ऑफ वैल्यूज़ है, ठीक। और ये देखिए कैल्क में मैंने जैसे ये Function को मैंने क्या किया, कॉल किया ना, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने कॉल कर रहा हूँ और इसमें मैं एक्चुअल पैरामीटर पास कर रहा हूँ टेन और ट्वेल्व का, ठीक है। इसके बाद क्या कर रहा है ये, अब टप्पल अनपैकिंग होके ना, बेसिकली अनपैकिंग होके जो टेन प्लस ट्वेल्व वाला जो लॉजिक है वो एक्स को मिल गया होगा और टेन माइनस ट्वेल्व वाला जो लॉजिक है, टेन माइनस ट्वेल्व वाला जो लॉजिक है सब्सट्रैक्शन वाला, वो वाई को मिल गया होगा, ठीक है। तो क्या हो रहा है यहाँ पे टेन प्लस ट्वेल्व में जो है ना, टेन प्लस ट्वेल्व भी हो रहा है और टेन माइनस ट्वेल्व भी हो रहा है। तो टेन प्लस ट्वेल्व की वैल्यू एक्स को मिल गई होगी, वही टेन माइनस ट्वेल्व की वैल्यू वाई को मिल गई होगी। तो मैं एक्स और वाई को दोनों को प्रिंट जब कर रहा हूँ तो ये देखिए सम के जब आप टेन और ट्वेल्व को सम करोगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी टू आएगा, है ना। वही सब्सट्रैक्शन करोगे तो माइनस टू आएगा, है ना। इसके बाद देखते हैं कि हमारे पास ये तो हमने देखा कि कैसे आप मल्टीपल वैल्यूज़ को आप रिटर्न कर सकते हो। इसके बाद आप अपने तरीके से यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन भी लिखिए, डिवीजन लिखिए, लेकिन वही है कि यहाँ पे आपको फिर यहाँ पे वेरिएबल्स भी उतने एक्स वाई जेड ऐसे वेरिएबल्स आपको क्रिएट करने पड़ेंगे, ठीक है। और यहाँ पे पैरामीटर्स भी पास करने होंगे। इसके बाद है हमारे पास कि हमारे पास आर्गूमेंट्स कौन कौन से हैं। आर्गूमेंट्स बेसिकली यही है, आर्गूमेंट्स इसी को बोलते हैं, पैरामीटर्स को बोलते हैं। तो there are four types of actual argument allowed in Python. तो एक्चुअल आर्गूमेंट हमने देखा था कि क्या करते हैं हम जब Function को कॉल करते हैं ना, तब हम एक्चुअल आर्गूमेंट को प्रोवाइड करते हैं। तो यही जो आर्गूमेंट है ना, ये चार तरह के हैं हमारे पास Python में। positional argument है, keyword argument है, default argument है और variable length argument है। तो सबसे पहले देखते हैं कि positionalargument क्या करता है। इसके केस में these are the argument passed to the function in the correct positional order. मतलब कि इसका ये देखते हैं, ये देखिए सब्सट्रैक्शन नाम से मैंने एक Function बनाया, उसके में मैंने ए और बी मैंने डाला, ठीक है, और ए माइनस बी इसका बिजनेस लॉजिक है, तो ये रिटर्न कर देगा, जो Function जो कॉल करेंगे ना तब ये रिटर्न में मेरे को उसमें आउटपुट देगा, ठीक है। तो ये देखिए सब्सट्रैक्शन मैंने ये Function और इसमें मैंने एक्चुअल पैरामीटर पास किया ट्वेल्व और टू, ठीक है। तो ये जो ट्वेल्व है ना वो ए को मिला होगा कंपल्सरी, है ना, वही टू जो है ये बी को मिला होगा कंपल्सरी, ठीक है। तो इनकी ऑर्डरिंग भी फिक्स है, मतलब कि ट्वेल्व जो है ना ये, ये बाय मतलब बाय डिफ़ॉल्ट ही इसको मिल गया होगा, ठीक है। इसमें ऐसा नहीं है कि आप इसको चेंज कर पाओगे, ठीक है। ये जो है ना इनकी ऑर्डरिंग बिल्कुल फिक्स है, इनको आप चेंज नहीं कर पाओगे positionalargument के केस में, ठीक है। positionalargument के केस में वही मैंने जब ऑर्डरिंग इसकी चेंज करने की कोशिश की, मैंने ट्वेल्व इधर लिखा और ट्वेल्व इधर लिखा और टू इधर लिखा, ठीक है। तो ट्वेल्व की वैल्यू ना ए को ही मिली होगी और, और टू की वैल्यू ए को मिली होगी और ट्वेल्व की वैल्यू बी को मिली होगी, ठीक है। मतलब कि आप इसके ऐसा नहीं है कि मैं इसको मैं टू की वैल्यू बेसिकली मैं ऐसा नहीं है कि मैं टू की वैल्यू इस केस में, इस केस में जो है ना पोजीशन फिक्स है कि ये ट्वेल्व की वैल्यू ए को मिली होगी और टू की वैल्यू बी को मिली होगी। इस केस में ऐसा कोई तरीका नहीं है कि मैं टू की वैल्यू ए को दे दूँ, ठीक है। लेकिन ये चीज़ हम क्या keyword argument के हेल्प से हम कर पाएंगे, ठीक है। तो here number of arguments and the position, number of arguments भी फिक्स है, मतलब कि यहाँ पे भी दो आर्गूमेंट है और यहाँ पे भी दो आर्गूमेंट है, फॉर्मल में भी दो आर्गूमेंट है और एक्चुअल में भी दो आर्गूमेंट है। Here the number of arguments and the position of the argument must be matched, position भी मैच कर रहे हैं, पोजीशन भी मैच कर रहा है कि हाँ कंपल्सरी ए को पहला वाला पैरामीटर बोल रहा है और बी को दूसरा, दूसरा वाला पैरामीटर बोल रहा है, ठीक है। तो and the argument must be matched, if we change the order then the result might be change, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ट्वेल्व और टू यहाँ पे है ना, तो आउटपुट में इसने टेन दिया, तो दोनों को सब्सट्रैक्ट करके। तो जैसे ही मैंने इसकी पोजीशन चेंज की, टू और ट्वेल्व किया, तो ये देखिए आउटपुट में भी हमारा चेंज आ गया ना, है ना। तो ये वही लाइन बता रहा है कि if we change the order then the result may be changed, ठीक है। और यहाँ पे देखिए मैंने बताया कि here the number of argument and the position of the argument must be matched. Number of argument, ये देखिए पोजीशन तो हमने देख लिया, नंबर ऑफ आर्गूमेंट मैंने इसी Function में मैंने जब, अ, ये सब नाम से ना मैं इसको चेंज करता हूँ तो भी ये एरर दे रहा है कि सब इज़ नॉट डिफाइंड, ठीक है। ऐसा इसलिए हो रहा है कि sub takes two positional keyword argument but three are given, ठीक है। तो ये मैं तीन दिए हुए हैं positionalargument, मतलब मैं दो ही वैल्यूज़ दे सकता हूँ यहाँ पे, क्योंकि डिफाइन करते वक्त हमने दो ही यहाँ पे लिखा है, तो आप यहाँ पे तीन नहीं प्रोवाइड कर सकते हो। तो यही है positionalargument कि आप इसमें if we change the order then the result might be changed and here the number of arguments and the arguments must be matched, ठीक है। Number of argument must be matched. यहाँ पे मैं तीन कर रहा हूँ, वही मैंने डिफाइन करते वक्त मैंने दो ही जो कि फॉर्मल आर्गूमेंट है मैंने पास किए थे, ठीक है। और बट कॉल करते वक्त मैं तीन एक्चुअल आर्गूमेंट यहाँ पे दे रहा हूँ। इसके बाद हमारे पास keyword argument. keyword argument में हम क्या करते हैं कि बेसिकली मैं ना इसमें ऑर्डरिंग चेंज करवाऊंगा। पिछले केस में हमने देखा था कि here the number of argument and the position argument must be matched, ठीक है। नंबर ऑफ argument पोजीशन भी मैच करना चाहिए, लेकिन इस बार ना keyword argument में हम क्या करेंगे, पोजीशंस को पहले मतलब इसको रैंडमली मूव भी कर पाएंगे, ठीक है। तो मैंने अलर्ट नाम से मैंने एक function बनाया, ठीक है, और इसमें मैंने पैरामीटर पास किया नेम और मैसेज नाम से, ठीक है। तो हेलो, उसके बाद नेम और मैसेज, जो भी मैसेज मैं एज ए यूज़र मैं पास करूँगा, ठीक है। तो ये देखिए अलर्ट मैंने जब मैंने कॉल किया ना, उसमें मैंने नेम पास किया सचिन का और मैसेज मैंने दिया है यहाँ पे यू आर लेट, ठीक है, यू आर लेट मैंने लिखा, तो यहाँ पे आउटपुट में आया hello Sachin you are late, ठीक है। लेकिन दोबारा मैं जब कॉल कर रहा हूँ ना, तो मैंने मैसेज पहले लिख दिया, ठीक है, मैसेज पहले लिख दिया और नेम मैंने बाद में लिखा, ठीक है, नेम मैंने बाद में लिखा। तो यही चीज़ हम पिछले केस में नहीं कर पा रहे थे ना, यही चीज़ हम पिछले केस में नहीं कर पा रहे थे, लेकिन इस केस में हम कर, कर पा रहे हैं, क्योंकि हम इसमें क्या कर रहे हैं, कीवर्ड दे रहे हैं, ठीक है ना, कीवर्ड। इसके बाद देखिए, इसके बाद है वही हमारे पास function है कि आप क्या कर सकते हो, एक चीज़ है कि we can use the both positional and the keyword argument together, but we first have to take the positionalargument. मतलब कि मैं keyword argument और positionalargument दोनों का यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन आपको पहले ना positionalargument लिखना पड़ेगा, ठीक, positionalargument लिखना पड़ेगा, उसके बाद आप keyword argument लिख सक-, लिख सकते हो, ठीक है। तो ये क्या है, ये पहले positionalargument लिख दिया, यहाँ पे कोई कीवर्ड के साथ मैचिंग नहीं है ना इसकी, लेकिन ये देखिए ये क्या है, ये keyword argument है, ठीक है। तो केस यही है कि पहले we can use both positional and the keyword argument, but first we have to take the positionalargument and then the keyword argument, otherwise we will get syntax error, ठीक है। तो ये positionalargument मैंने पहले लिखना है और उसके बाद मैंने keyword argument लिखना है। और वही चीज़ अगर मैंने keyword argument, वही चीज़ अगर मैंने keyword argument मैंने पहले लिखा और उसके बाद positionalargument लिखा, तो भी देखिए positionalargument follows keyword argument है ना, ये एरर आ गया ना हमारे पास। इसके बाद हमारे पास default argument, ठीक है। default argument क्या होता है, अगर कॉल करते वक्त यूजर खुद से नहीं कोई आर्गुमेंट पास कर रहा है तो वो default argument चलता है, ठीक है। Sometimes we can provide default values to for our positionalargument. तो सपोज मैंने ये function मैंने बनाया अलर्ट नाम से और इसमें मैसेज और मैंने नेम की जगह पे ना यहाँ पे गेस्ट लिख दिया, ठीक है। ये जो गेस्ट है ये एक, एक तरह से default argument है, ठीक है। अगर मैं कॉल करते वक्त मैं नेम नहीं प्रोवाइड करूँगा तो ये नेम की जगह पर ना गेस्ट लेगा, ठीक है। तो यही चीज़ है, आपने डिफॉल्ट function का यूज़ करना है। अब देखिए अलर्ट कर, अलर्ट जब मैंने कॉल किया उसके बाद मैंने मैसेज और यू आर अर्ली, लेकिन यहाँ पे मैं नेम नहीं पास कर रहा हूँ क्योंकि नेम जो है ना यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे एक default argument यहाँ पे प्रोवाइडेड है, लेकिन, लेकिन यहाँ पे ना आप खुद से भी प्रोवाइड कर सकते हो, खुद से भी प्रोवाइड कर सकते हो नेम। तो क्या होगा बेसिकली जो default argument है ना ये ओवरराइड हो जाएगा इसके इस, इससे, ठीक है। तो ये गेस्ट की जगह पे सचिन आ जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैंने जब नेम नहीं प्रोवाइड किया तो ये गेस्ट चलेगा, ठीक है। लेकिन मैं जब नेम प्रोवाइड कर रहा हूँ तो ये पिछला वाला वैल्यू हट के सचिन इसकी जगह पर चला जाएगा, ठीक है। तो ये default argument है। इसके बाद हमारे पास After default argument we should not take non default argument. तो ये क्या है, ये default argument है ना। अगर नेम प्रोवाइड नहीं करेगा तो यह क्या करेगा, इसकी जगह पे गेस्ट चलेगा function में, ठीक है। अगर यूज़र नेम प्रोवाइड नहीं करेगा तो गेस्ट चलेगा, ठीक है। तो after default argument we should not take non default argument. तो ये देखिए ये क्या है, नॉन default argument है ना। यहाँ पे मैंने कॉल करते कॉल करते वक्त मैं मैसेज दे रहा हूँ मैं, ठीक है। तो ये चीज़ अगर आप करने की कोशिश करोगे ना, मैसेज पहले लिखना है और आपने ये default argument आपने बाद में लिखना है, मतलब कि नॉन default argument आपने पहले लिखना है और default argument आपने बाद में लिखना है। लेकिन यही चीज़ अगर आपने अगर आपने default argument पहले लिख दिया और उसके बाद नॉन default argument लिखा तो ये आपको एरर देगा, ठीक है। तो non default argument follows default argument, okay. इसके बाद हमारे पास variable length argument. तो पिछले केस में मैं क्या कर रहा था, यहाँ पे देखिए ये जब हम सम कर रहे थे तो ये मैं दो नंबर को सम सब्सट्रैक्ट कर रहा था बेसिकली, है ना, दो नंबर को सब्सट्रैक्ट कर रहा था। तो ये प्रॉब्लम इसमें ये है कि ये दो नंबर्स को सब्सट्रैक्शन करने के लिए ही बना है, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं कोई ऐसा कोड लिखूँ, ऐसा कोड लिखूँ कि जिसमें मैं अपने अकॉर्डिंगली जितने मर्जी मैं यहाँ पे कॉल करते वक्त एक्चुअल पैरामीटर्स पास करते रहूँ और उसके अकॉर्डिंगली इसका लॉजिक चेंज होता रहे, ठीक है, इसका लॉजिक उसके अकॉर्डिंगली आउटपुट दे, ठीक है। तो इस चीज़ को करने के लिए हमारे पास है variable length argument, ठीक है। Sometimes we can pass the variable number of argument to our function, such type of variables are called variable length argument, ठीक है। We can declare a variable length with with the star symbol as follows. तो ये देखिए def ऑफ एफ वन, मैंने एफ वन function का नाम है, और उसके बाद मैंने वेरिएबल लेंथ, जो variable length argument को डिस्क्राइब करने का ना स्टार लिखना होता है, आपने वेरिएबल के पहले आपने स्टार लिखना होता है और ये variable length argument बन गया, ठीक है। तो इसके बाद ये देखिए मैंने सम यहाँ पे एक मैंने प्रोग्राम बनाया है जिसमें कि मैं यूज़र जितने भी नंबर्स यहाँ पर प्रोवाइड करेगा ना तो इसका सम करके ना आउटपुट में दे देगा, ठीक है। तो ये देखिए सम नाम से मैंने function बनाया और उसमें मैंने स्टार और एन डाल लिखा है इसके बाद। तो ये क्या है, ये एक variable length argument है, ठीक है। इसके बाद मैंने टोटल इक्वल्स टू जीरो और for n one in n total equals to total plus n one, ठीक है। और उसके बाद मैंने टोटल को प्रिंट कर दिया, इसको इसको रन करता हूँ मैं, ठीक है। The sum is zero है ना, the sum is zero, वही मैं फाइव प्लस सेवन कर रहा हूँ तो इसने आउटपुट में देना है ट्वेल्व, वही five plus seven plus fifteen जब मैंने किया इसको तो ट्वेंटी सेवन है ना। तो आपने देखा कि वही अगर मैं इसमें चार वैल्यूज़ के लिए भी लिखूँ इसको, इसी function को मैं अगर चार नंबर के लिए करूँ फाइव सेवन ट्वेल्व फिफ्टीन, तो ये फिर भी उसने आउटपुट दे दिया है ना। तो variable length argument को कैसे बनाया जाता है ना, आपने देखा यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद हमारे पास कि वेरिएबल्स किस किस तरह के हैं हमारे पास function में, जो वेरिएबल्स हैं हमारे पास किस किस तरह के हैं, ठीक है। तो Python supports two type of variable जो हमारे पास है वेरिएबल Python में बेसिकली global variable है और local variable है, ठीक है। तो global variable क्या करता है, the variables which are declared outside of function is called global variable. मतलब कि यहाँ पे मैंने देखी ये वेरिएबल मैंने ना किसी function में मैंने नहीं डिफाइन किया ना, तो ये the variables which are declared outside of function are called global variable. तो ये global variable है और इस वेरिएबल को ना मैं किसी भी function में यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। एफ वन में यूज़ किया मैंने, एफ टू में भी मैंने यूज़ किया, और जब मैंने कॉल किया ना तो टेन टेन प्रिंट हो रहा है, है ना। वही एक local variable कौन से होते हैं, the variables which are declared inside a function, जो वेरिएबल जो function के अंदर डिक्लेयर्ड है उनको हम local variable बोलते हैं, ठीक है। वही local variables are available only for the function in which it is declared. तो मैंने ए को टेन इक्वल्स में ए को टेन लिखा मैंने, और वो भी मैंने एफ थ्री में मैंने इसको डिफाइन किया है ना, एफ थ्री में मैंने डिक्लेयर किया ना इसको ए वेरिएबल को, और मैंने ए वेरिएबल में मतलब एफ थ्री में ही मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ। मैंने क्योंकि एफ थ्री में मैंने ए वेरिएबल को डिक्लेयर किया तो मैं इसका यूज़ सिर्फ एफ थ्री में ही कर सकता हूँ, मैं एफ फोर में नहीं कर सकता। अगर मैंने एफ फोर में इसका यूज़ करने की कोशिश किया तो ये क्या करेगा, एरर देगा मेरे को, ठीक है। तो एफ थ्री को मैंने जब कॉल किया, एफ थ्री को कॉल किया तो भी मेरे पास क्या किया, ये ए को मैंने प्रिंट कर रहा हूँ ना, तो इसका बिजनेस लॉजिक है कि ये ए को प्रिंट करेगा, ठीक है। तो इसने टेन आउटपुट में दिया। वही मैं अगर एफ फोर को मैंने जब कॉल कर रहा हूँ, जो कि बेसिकली इसमें local variable ए है ही नहीं ना, है ना, तो मैं इसका जो है ना local variable मैं एक्सेस करने की कोशिश कर रहा हूँ एफ फोर में, ठीक है। तो मेरे को क्या एरर दे रहा है कि नेम इज़ नॉट डिफाइंड, मतलब कि ये आप एक्सेस नहीं कर सकते, आप किसी और function का local variable अपने दूसरे function में आप यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस चीज़ से इस चीज़ से से इस चीज़ को हटाने के लिए हमारे पास है कि एक ग्लोबल कीवर्ड ग्लोबल कीवर्ड की हेल्प से आप क्या कर पाओगे, उस जो जो इसका जो आपने ये local variable बनाया ना, इसको आप ग्लोबल कीवर्ड में आप इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। global variable में आप इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने देखिए यही चीज़ मैंने क्या किया, ग्लोबल कीवर्ड लिखा यहाँ पे, ग्लोबल कीवर्ड लिखा और ये मैंने ए वेरिएबल को उससे पहले मैंने ग्लोबल लिखा इसको, उसके बाद मैंने क्या किया, ए में मैंने वैल्यू ट्वेंटी का दिया और उसके बाद मैंने इसको प्रिंट कर दिया, ठीक है। वही अब मैं एफ थ्री में किया था मैंने इसको डिक्लेयर, एफ थ्री का ही है ना वेरिएबल, तो इस local variable को ना मैंने बेसिकली किस में कन्वर्ट कर दिया, global variable में मैंने कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब मैं एफ फोर में इसको इसको एक्सेस कर सकता हूँ, क्योंकि अब मैंने उसको global variable में मैंने कन्वर्ट कर दिया है ना।